दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं उर्मिलेश। आज शनिवार है दोस्तों, शनिवार को हम पेश करते हैं NewsManthan, जिसमें कई कहानियां होती हैं, कई समाचार कथाओं पर विश्लेषण होता है। आज हम तीन कथाओं पर बात करेंगे जो देश के लिए बेहद महत्वपूर्ण है, देश की जनता के लिए, देश की सियासत के लिए। हमारी सबसे पहली जो कहानी है वो विपक्षी एकता के जो एक सूत्र जो दिखाई पड़ रहे हैं, जो पटना में जिनकी बुनियाद रखी गई है, उसका क्या मतलब है और ये कहाँ तक पहुँचेगी, मंजिले मकसूद पर ये पहुँचेगी या नहीं पहुँचेगी। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी अभी से कहना शुरू कर दी है, बड़े-बड़े मंत्री बोल रहे हैं, बहुत बड़े-बड़े मंत्री वो कह रहे हैं कि ये तो कुछ होना ही नहीं है। कोई कह रहा है कि ये सीट अरेंजमेंट था, कोई कह रहा है कि नाश्ता पानी का प्रबंध था, कोई कह रहा कि बस मुलाकात हो गई, रसगुल्ला खा लिया, गुलाब जामुन खा लिया और चले आए। तो क्या ये, क्या इससे क्या निकलने जा रहा है इस बैठक से? दोस्तों मुझे जो लग रहा है, वर्षों से मैं इस तरह के विपक्षी दलों की बैठकों को एक रिपोर्टर के तौर पे कवर करता था एक ज़माने में, और बाद में आ, हमने एक स्वतंत्र पत्रकार के तौर पे भी इनको देखा है, ऑब्जर्व किया है। मैं समझता हूं कि जो एक छटपटाहट है देश की जनता में विकल्प के लिए, एक अलग ढंग के विकल्प के लिए जिसमें आइडिया ऑफ इंडिया जीवित दिखाई पड़े, जिसमें डेमोक्रेसी, संवैधानिकता दिखाई पड़े, कहीं ना कहीं उस छटपटाहट का जनता में जो, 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 जो छटपटाहट है उसका दबाव, उसका असर राजनीतिक दलों पर भी है। राजनीतिक दल, उनके नेता चाहे जितने लापरवाह हों, जितने आत्मकेंद्रित हों, जितने उनके निजी अपने स्वार्थ ज़्यादा डोमिनेंट दिखाई पड़ते हों सियासत में, लेकिन इसके बावजूद आफ्टर ऑल सियासत तो उनको जनता में करनी पड़ती है और वो मजबूर होते हैं जब जनता उनको मजबूर करती है, जनता उन पर दबाव डालती है। तो आज का जो परिदृश्य है दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि बंगलुरु ने एक तरह से शुरुआत कर दी और बिहार ने उस पर मुहर लगाई है, एक बुनियाद रख दी है। बुनियाद ये रखा है कि जितने भी विपक्षी दल जो समझते हैं कि वाकई आइडिया ऑफ इंडिया पर खतरा है, वाकई संवैधानिकता को ख़त्म किया जा रहा है, वाकई इस देश में जितनी शासकीय और संवैधानिक एजेंसियां हैं उनको नष्ट किया जा रहा है और प्रतिरोध या विरोध को कुचलने के लिए उनका इस्तेमाल किया जा रहा है, वो निस्संदेह एक साथ आएंगे, चाहे जो कुछ हो जाए। पटना के विपक्षी समागम की एक और ख़ास विशेषता रही कि 16 पार्टियों के लोग पहुंचे थे, 16 पार्टियों के रिप्रेजेंटेटिव, जिसमें एक पार्टी आम आदमी पार्टी के जो प्रतिनिधि थे वो प्रेस ब्रीफिंग के दौरान उसके पहले ही चले गए। लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर आपके सामने रखना चाहता हूं कि नीतीश कुमार जी होस्ट थे इस बैठक के। देश के लगभग सारे बड़े अपोजिशन लीडर आए, शरद पवार से लेकर के उमर अब्दुल्ला तक, महबूबा मुफ्ती, ममता बनर्जी वगैरह सभी लोग आए।
इसमें लालू प्रसाद की मौजूदगी, लालू प्रसाद यादव बहुत दिनों बाद पॉलिटिकल किसी मंच पर आए, क्योंकि आप जानते हैं बहुत समय से वो बीमार रहे हैं, उनका ऑपरेशन हुआ है कई बार, और स्वास्थ्य ठीक नहीं रहने के कारण डॉक्टरों ने उनके मिलने जुलने पर भी पाबंदी सम, लंबे समय तक लगा दी। और वो आते ही उन्होंने फुलझड़ी छोड़ी और कहा कि अब वो पूरी तरह फिट हो गए हैं। और फिर उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी पर भी कटाक्ष किया कि कैसे उनसे मुकाबला करना है और कैसे हम फिट कर देंगे उनको। तो ये सब बातें भी उन्होंने बड़ी दिलचस्प ढंग से कही। लेकिन सबसे ज़्यादा जो लालू प्रसाद यादव की चर्चा है जिस बात को लेकर, वो ये कि उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग के दौरान, जब प्रेस के सारे लोग थे और हर नेता अपनी अपनी बात कह रहा था, लेफ्ट पार्टीज़ के लोग और सेंट्रिस्ट पार्टी, हर तरह की पार्टी के लोग अपनी बात कह रहे थे, उस समय लालू प्रसाद ने अचानक कहा राहुल गांधी को देखकर कि आप शादी जल्दी कर लीजिए, बहुत ब्याह बहुत आपका बहुत दिनों से नहीं हो रहा है और आप नहीं कर रहे हैं, आपकी मम्मी तक ने हमसे कहा कि हमारी बात नहीं मानता, आप ही लोग इसका ब्याह कराइए, इसकी शादी कराइए। और लालू प्रसाद की इस टिप्पणी से वहाँ मौजूद सारे लोग ठहाका लगाने लगे, यहाँ तक कि राहुल गांधी भी काफ़ी मुस्कुराते नजर आए। उन्होंने कुछ कहा भी, संभवतः ये कहा कि ज़रूर हम हम सोचेंगे इस पर, आप जब कह रहे हैं, इस तरह की बात की। अब इन उनकी इस टिप्पणी को लेकर तरह तरह के राजनीतिक अर्थ निकाले जा रहे हैं। लालू प्रसाद फुलझड़िया छोड़ते रहते हैं, चुटकुलेबाजी उनकी बहुत मशहूर है, लेकिन सब जानते हैं कि लालू प्रसाद एक गंभीर राजनीतिक व्यक्ति हैं। वो कई बार हंसी मजाक में हंसोड़पन के साथ कुछ ऐसी बातें कह देते हैं जिनका गंभीर अर्थ होता है। बहुत सारे लोगों के दिमाग में लग रहा है कि वो यूं कह रहे थे कि हम सब बाराती बनेंगे आपकी शादी में और दूल्हा आप बन जाइए। तो बार-बार अपोजिशन के लोग, अपोजिशन के लोगों पर जो अटैक हो रहा था भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कि भाई आपका दूल्हा कौन है, नरेंद्र मोदी के खिलाफ का दूल्हा कौन होगा उनके खिलाफ, तो कहीं ना कहीं लालू प्रसाद ने मजाक मजाक में ही कुछ संकेत दिया है। मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानता कि लालू प्रसाद जी की मंशा क्या थी, लेकिन लोगों में, आम लोगों में भी इस तरह की एक व्याख्या की जा रही है। अब राजनीतिक व्याख्याकार जो हैं वो आम लोगों की व्याख्याओं के आगे आजकल फेल हो गए हैं, सोशल मीडिया का ज़माना है। तो दोस्तों, हमें जो लगता है कि इस चुनाव में जो लोकसभा का चुनाव आ रहा है उसमें पूरे देश में एक हर सीट पर एक विपक्षी उम्मीदवार का जो एक फॉर्मूले की बात है, ये होने वाला नहीं है। और मैं नहीं समझता कि विपक्ष का कोई भी नेता, खासकर जो स्ट्रेटजिस्ट हैं इस पूरे मूव के, वो इस तरह की बात सोच रहे हैं कि हर जगह वन वन टू वन किया जाए। ऐसा नहीं होने वाला है। ये विविधता भरा देश है। लेकिन जो चार बड़े स्टेट हैं और बहुत नाजुक स्टेट हैं दोस्तों, मैं नाम लेना चाहूँगा, ये स्टेट हैं और दिलचस्प बात यह है कि जहाँ से ये शुरुआत हुई है एकता, एकजुटता की, और जहाँ आकर बुनियाद पड़ी है, यानी बंगलुरु, यानी कर्नाटक और बिहार, वहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ से दिक्कत नहीं है विपक्ष को। असल दिक्कत जहाँ है वो ये स्टेट्स हैं दोस्तों। पहला स्टेट है यूपी। अब यूपी में 80 सीटें हैं। दूसरा स्टेट है बंगाल, 42 सीटें हैं। आंध्र प्रदेश तीसरा स्टेट है जहाँ कुल मिलाकर 25 सीटें हैं। तेलंगाना जहाँ 17 सीटें हैं। अब ये जो चार स्टेट हैं, समझ लीजिए कि ये लोकसभा में किस राजनीतिक दल की छुट्टी होगी चुनाव में और किसके हाथ में विजयश्री मिलेगी किसको, ये तय करेंगे। अब आप सोचेंगे कि मैं बड़े-बड़े स्टेट्स का नाम छोड़ रहा हूँ, मैं तमिलनाडु का नाम छोड़ दे रहा हूँ, महाराष्ट्र का नाम छोड़ दे रहा हूँ। जी हाँ, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा बड़ी बैटल नहीं है, यहाँ ज़्यादा बड़ी लड़ाई नहीं है। असल लड़ाई इन चार राज्यों की है। 80 सीटों वाले उत्तर प्रदेश में बासठ सीटें बीजेपी ने जीता था पिछली बार। बीएसपी और एसपी और कांग्रेस तीनों मिलाकर के पंद्रह सोलह सोलह सीटें मिली थी। कांग्रेस को तो सिर्फ एक सीट मिली थी और समाजवादी पार्टी को पांच सीट मिली थी। लेकिन दोस्तों, अब उत्तर प्रदेश में विपक्ष को नए ढंग का समीकरण अपना बनाना पड़ेगा और बीएसपी को माइनस आप मानिए, बीएसपी तो इस मीटिंग में भी नहीं थी और मुझे नहीं लगता कि बीएसपी कभी भी विपक्षी एकता के साथ इस बार जुड़ पाएगी। अब सवाल इस बात का है कि क्या समाजवादी पार्टी जिस तरह की लापरवाही दिखाती है राजनीतिक स्तर पर पिछले कुछ वर्षों से, जिस तरह का उसका पूरा का पूरा इलेक्टोरल अप्रोच है, क्या उसी को रिपीट करेगी या वाकई दूसरे राजनीतिक दलों की तरह वह भारतीय जनता पार्टी को हराने में एकजुट होकर काम करेगी, पूरी ताकत के सा-, साथ काम करेगी? ये बड़ा यक्ष प्रश्न है। क्या कांग्रेस पार्टी का उत्तर प्रदेश के कुछ एक क्षेत्रों में वाकई रिवाइवल होने जा रहा है? लेकिन सबसे बड़ी समस्या क्या कांग्रेस के साथ है उत्तर प्रदेश में? उसके पास दलित ओबीसी की लीडरशिप नहीं है। वो उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में जहाँ बीजेपी के पास पूरा अपर कास्ट है, लगभग 95-98 फीसदी, वहाँ अपनी लीडरशिप भी चाहता है, असल लीडरशिप। आप पीसीसी प्रेसिडेंट को किसको बनाती है, जनरल सेक्रेटरी किसको बनाती है कांग्रेस पार्टी, इस पर मत जाइए। जो असल लोग जो कांग्रेस को चलाते हैं उत्तर प्रदेश में, उनके, उनके चेहरे के तौर पे वो रखती है उसी वर्ग को, उसी, उसी, उसी समाज के लोगों को जो भारतीय जनता पार्टी के वोटर हैं। ये सबसे बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन भारतीय कांग्रेस पार्टी के साथ और जो मतदाता हैं उनके बीच का है। अगर कांग्रेस पार्टी ने इसको हल कर लिया, इस कॉन्ट्रडिक्शन को, अगर दलित माइनॉरिटी कम्युनिटी का एक बड़ा हिस्सा उसके साथ जाता है, तो कांग्रेस उत्तर प्रदेश में चमत्कार कर सकती है दोस्तों। एक बड़ी बात। दूसरी जो बात है कि टीएमसी, उसको 23 सीटें मिली थी बंगाल में 42 सीट में। क्या टीएमसी, सीपीआईएम और कांग्रेस पार्टी जो इस बैठक में एक टेबल पर एक साथ बैठे थे, क्या इन लोगों के बीच में कोई एकजुटता, कोई टैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग बनेगी? अगर विपक्षी एकता बन रही है तो ये किस तरह चुनाव लड़ेंगे? विपक्ष को बंगाल में भी असल जटिलता आएगी और उसको एड्रेस करना पड़ेगा। तो ये दूसरा स्टेट है जहां पर विपक्ष को एक अलग ढंग की स्ट्रेटजी बन-, बनानी पड़ेगी, जो न तो 2019 में बनी थी, न 2014 में बनी थी और न इसके पहले कभी बनी थी। इस तरह की अलग एकदम स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। दोस्तों, आंध्र प्रदेश एक ऐसा प्रदेश है जहां 25 सीटें हैं लोकसभा की और 22 सीटें वाईएसआर कांग्रेस के पास हैं, जगन रेड्डी के पास हैं। और जगन रेड्डी जो मुख्यमंत्री हैं वो पॉपुलर भी हैं कुछ सेक्शन में, कुछ सेक्शन में बेहद अनपॉपुलर हैं। वहां टीडीपी के साथ मिलकर के भारतीय जनता पार्टी अलायंस बना रही है, कुछ और दलों को भी समेट रही है। बीजेपी आंध्र प्रदेश में बड़ा खेल खेलने की कोशिश कर रही है, वो ज्यादा सीटें हासिल करने की उसकी पूरी कोशिश है और इसीलिए टीडीपी का इस्तेमाल भी वो कर रही है। तो एक तरफ उसके पास जगन भी हैं, जगन के साथ भी बहुत बेहतरीन रिश्ते उसके हैं, और दूसरी तरफ उनका विपक्ष भी पेश कर रही है। क्या वास्तविक जो विपक्ष देश का है उसके पास आंध्र प्रदेश में कोई खिड़की है, कोई विंडो है जहां से खोल करके वो देखे कि क्या समीकरण चुनाव के बन रहे हैं? एक बड़ा यक्ष प्रश्न पेश करता है आंध्र प्रदेश कि वहां पर जो वास्तविक विपक्ष है राष्ट्रीय, राष्ट्रीय स्तर पर उसके लिए क्या होगा, उस कौन, उसका दरवाजा किधर खुलेगा, वो, वो वाकई जगन रेड्डी और भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त देने में कहीं कहीं वो ये, ये अपनी कामयाबी हासिल करेगा या नहीं करेगा। तो ये एक प्रदेश की बात है। दूसरी बात जो तेलंगाना की है, सीटें तो केवल 17 हैं, लेकिन 9 सीटों के साथ टीआरएस ने, यानी अब बीआरएस उसका नाम हो गया है, जो चंद्रशेखर राव की पार्टी है, वो वहां पर उभर कर आई थी। और दोस्तों इस बार भी उनकी स्थिति बहुत कमजोर ना समझिए। इसमें एक बदलाव आया है कि बीजेपी काफी शिद्दत के साथ वहां काम कर रही है, ताकत के साथ काम कर रही है, उसके पास सब कुछ है जो झोंक सकती है चुनाव में। ऐसे में कांग्रेस और दूसरी पार्टियों के लिए देखना होगा। अगर जगन रेड्डी की बहन शर्मिला रेड्डी अगर वो आ जाती हैं कांग्रेस में, जिसके बारे में कहा जा रहा है, तो शायद नाम, चेहरा, परिवार के नाम पर कांग्रेस को कुछ और फायदा मिल सकता है। तो देखना है कि इन चार स्टेट को विपक्ष कैसे डील करता है, कैसे एड्रेस करता है, समीकरण कैसे बनाता है। इस पर लोकसभा के चुनाव की असल समीकरणों की तस्वीर उभरकर सामने आएगी। शेष जो राज्य हैं वहां विपक्ष की स्थिति काफी मजबूत है और भारतीय जनता पार्टी साउथ के ज्यादातर स्टेट में उनकी स्थिति बहुत कमजोर है, अगर आंध्र को छोड़ दिया जाए तो। दूसरी बात जो दोस्तों आज मैं आपसे शेयर करना चाहता था, आज, आज जो हमारी दूसरी कथा है वो है कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी वो यूनाइटेड स्टेट्स के दौरे में बहुत सारी बातें एक साथ कहते रहे। वो डेमोक्रेसी की बात कहते रहे, वो ये कहते रहे कि किसी भी मसले का हल वॉर नहीं है, वार आज की, आज के ज़माने में वार कोई मतलब उसका नहीं रह गया है, ये सब बात कहते रहे। वो ये कहते रहे कि डेमोक्रेसी हमारे डीएनए में है, लेकिन अगर डेमोक्रेसी हमारे डीएनए में है तो क्या वजह है कि बार-बार डेमोक्रेसी का पहिया जो है उतर जाता है पटरी से? किस डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं इस देश में जब असमानता इतनी ज़्यादा बढ़ रही है, जब इस कदर संवैधानिक मूल्यों को ख़त्म किया जा रहा है, जब इस तरह से लोगों की आवाज़ें बंद की जा रही हैं, उनके लिखने पढ़ने के अधिकार ख़त्म किए जा रहे हैं, इंटरनेट का शटडाउन सर्वाधिक जिन देशों में हो रहा है उसमें इंडिया शामिल है। जो हमारा आई मीन प्रेस फ्रीडम का इंडेक्स है वो दुनिया के सबसे बुरे कुछ मुल्कों में हम, हम शामिल किए जा रहे हैं। क्या स्थिति इस देश की है? और आप कहते हैं कि डेमोक्रेसी हमारे डीएनए में है। अब सवाल इस बात का है कि अगर डेमोक्रेसी हमारे डीएनए में है तो ये डेमोक्रेसी मणिपुर में क्या कर रही है? पिछले तीन मई से, बल्कि इसके पहले तीन मई तो विकराल रूप धारण किया, लेकिन इसके पहले से हालात वहां इतने खराब थे, उसको एड्रेस करने की कोशिश नहीं की गई और पूरे प्रदेश को उग्र हिंदुत्व, बल्कि मैं ये कहूंगा कि संघी हिंदुत्व की पूरी एक तरह से उसके आगोश में ले लिया गया और बरसों बरसों से ये प्रयोग चल रहा था। मैतेई और कुकी, इन समुदायों के बीच में कॉन्ट्रडिक्शन खड़ा किया गया और यह भी उसमें तलाशा गया कि जो मैतेई अगर क्रिश्चियंस हैं तो उनको कैसे आइसोलेट किया जाए या उनके ऊपर किस तरह से आ, उनको किस तरह से उन पर दबाव बनाया जाए ताकि पूरे मणिपुर को गुजरात की तरह या किसी दूसरे स्टेट की तरह एक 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 मेजॉरिटी कम्युनिटी, जो देश में मेजॉरिटी कम्युनिटी कही जाती है, उसको उसका एक नया चेहरा वहां पर सामने लाया जाए, यानी हिंदुत्व का चेहरा पूरे मणिपुर में नॉर्थ ईस्ट में स्थापित कर दिया जाए, जिससे लगे कि नॉर्थ ईस्ट के उन इलाकों में जहां ट्राइबल पॉपुलेशन ज़्यादा है, जहां क्रिश्चियंस भी हैं, जहां हिंदू भी हैं, जहां बंगाली भी हैं, जहां नगा भी हैं, जहां कुकी भी हैं, जहां अनेक अनेक तरह के लोग हैं, उनको विविध न रहने दिया जाए, बिल्कुल एक ढंग का बना दिया जाए। तो ये जो राजनीति है, मैं समझता हूं संघ और भाजपा की, उसका एक विस्फोटक रूप दिखाई देता है मणिपुर में। अब आप कल्पना कीजिए कि इतने दिनों से मारकाट मची हुई है। आमतौर पे माना जाता है किसी भी सोसाइटी में, किसी भी डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर में कि कहीं अगर दंगा फसाद होता है तो वो अधिकतम दो तीन दिन तक चल सकता है, अगर अगर प्रशासन चाहे कि उनको ख़त्म करना है, उनका सिलसिला बंद करना है। लेकिन लगातार इतने दिनों से चला आ रहा है, तीन मई से लगातार चला आ रहा है। सौ से कम लोग नहीं मारे गए हैं, बल्कि संख्या ज़्यादा ही होगी, आधिकारिक संख्या इससे थोड़ी सी कम बताई जा रही है। लेकिन इतनी हत्याओं के बावजूद, आगजनी के बावजूद, मंत्रियों के घरों पर हमलों के बावजूद हो क्या रहा है? महिलाएं धरना पर हैं, लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, इसके बावजूद मौजूदा केंद्र सरकार ने आज पहली बार, आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, आज तारीख है चौबीस, चौबीस जून को, तीन मई के बाद चौबीस जून को आज पहली बार केंद्र सरकार ने ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई है। मैं नहीं जानता कि ऑल पार्टी मीटिंग का क्या नतीजा निकलेगा, लेकिन जितने भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं आजकल मणिपुर या नॉर्थ ईस्ट के जो साफे या गमछे होते हैं उनको अपने कंधे पर लेकर चल रहे हैं। कंधे पर गमछा या साफा लेने से क्या होगा अगर आप लोगों के दिलों में खाई पैदा करते हैं या खाई पैदा करने वालों को शह देते हैं। असल समस्या दोस्तों यह है। और तीसरी बात बिल्कुल आखिर में दोस्तों, कि जब ये बार-बार कहा जा रहा है हमसे कि डेमोक्रेसी हमारे डीएनए में है, तो इमरजेंसी की भी याद करना जरूरी है, जो, आ, जिसका, जिसकी वर्षगांठ मनाई जा रही है, मनाई जाएगी। तो दोस्तों आज जो स्थितियां अपने देश में हैं वो उस समय की इमरजेंसी से ज़्यादा ख़तरनाक हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि तब इमरजेंसी थी, अधिकार सस्पेंड किए गए थे। लेकिन आज क्या हो रहा है, आज पूरे भारत को बदलने की इमरजेंसी है। आज एक ऐसे भारत को, ए, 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 भारत को इस प्रकार का बना देने की इमरजेंसी है जिसमें विविधता गायब हो जाए, जिसमें डेमोक्रेसी गायब हो जाए, जिसमें संविधान के प्रियम्बल के कोई मायने न रहने, रह, रह, रह जाएं। तो ये मुझे लगता है कि ये इमरजेंसी बेहद खतरनाक है और राष्ट्र राज्य के लिए, पूरे समाज के लिए, पूरी जनता के लिए ज़्यादा खतरनाक है। तो आज दोस्तों इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।